दोस्तों नमस्कार, ये है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है भारतीय राजव्यवस्था एवं शासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के राजव्यवस्था खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें हम मूल अधिकारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कंटिन्यू करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्नांकित में से किन्हें सर्वोच्च न्यायालय ने मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी है? ऑप्शन देखिए, आवास का अधिकार, विदेश यात्रा का अधिकार और समान कार्य के लिए समान वेतन का अधिकार। तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, एक दो तीन तीनों सही हैं। दोस्तों आप जान लीजिए, चमेली सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य सरकार उन्नीस सौ पंचानवे वाद में दिए गए निर्णय के अनुसार आश्रय का अधिकार अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मूल अधिकार है और न्यायालय के अनुसार इसमें वह घर शामिल है जहां वो गरिमापूर्ण जीवन जी सके। सतवंत सिंह बनाम असिस्टेंट पासपोर्ट ऑफिसर नई दिल्ली उन्नीस सौ सड़सठ और मेनका गांधी बनाम भारत संघ उन्नीस सौ अठहत्तर वाद में दिए गए निर्णयों के अनुसार विदेश यात्रा का अधिकार अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मूल अधिकार है। समान कार्य के लिए समान वेतन यद्यपि आप जानते हैं संविधान के अनुच्छेद उनतालीस घ के तहत नीति निदेशक सिद्धांतों का भाग है, लेकिन रणधीर सिंह बनाम भारत संघ उन्नीस सौ बयासी वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने ये निर्धारित किया कि samvidhankiprastavana अनुच्छेद उनतालीस घ के आलोक में अनुच्छेद चौदह और सोलह को पढ़ने से समान कार्य के लिए समान वेतन का सिद्धांत प्राप्त होता है। लोक सेवा आयोग ने अपनी कई प्रारंभिक परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों में समान कार्य के लिए समान वेतन को इन उपबंधों के तहत सर्वोच्च न्यायालय द्वारा परिभाषित या निगमित मौलिक अधिकार माना है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। सभी जो हैं सर्वोच्च न्यायालय ने मौलिक अधिकारों के रूप में आवास, विदेश यात्रा और समान कार्य के लिए समान वेतन को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अधिकारों में से कौन सा अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक डी को अनुच्छेद इक्कीस से मिलाकर पढ़ने पर प्राप्त होता है? विदेश यात्रा का अधिकार, शरण पाने का अधिकार, एकांतता का अधिकार और सूचना प्राप्त करने का अधिकार। तो दोस्तों इन चारों में से किसी भी अधिकार का उल्लेख अलग से अथवा स्पष्टतया मूल अधिकारों में नहीं हुआ है, लेकिन इसमें एकांतता का अधिकार आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों उच्चतम न्यायालय ने अपने सृजनात्मक निर्वचन के द्वारा इन चारों अधिकारों को मूल अधिकारों में माना है। अनुच्छेद 21 के प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण, इसके अधिकार के अंतर्गत इन चारों अधिकारों को विभिन्न निर्णयों के द्वारा शामिल किया गया है। आइए वो निर्णय और बात देख लेते हैं। गोविंद बनाम मध्य प्रदेश राज्यवाद उन्नीस सौ मलक सिंह और अन्य बनाम पंजाब और हरियाणावाद आदि में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ये अभिनिर्धारित किया गया कि संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक डी को अनुच्छेद 21 यानी जीवन के अधिकार से मिलाकर पढ़ने पर एकांतता या निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी प्राप्त होता है। और जस्टिस के एस पुट्टास्वामी बनाम भारत संघवाद के मामले में सर्वोच्च न्यायालय की नौ सदस्यीय संविधान पीठ ने निजता के अधिकार को संविधान के अनुच्छेद 21 में अंतर्निहित और संविधान के भाग तीन द्वारा गारंटीकृत स्वतंत्रताओं का भाग मानते हुए स्पष्टतः संवैधानिक संरक्षण प्रदान किया है। उच्चतम न्यायालय ने विकल्पों में दिए गए चार अधिकारों के अतिरिक्त अन्य अनेक अधिकारों को अपने विभिन्न निर्णयों में जो है अनुच्छेद 21 के अंतर्गत माना है। इसमें अच्छे पर्यावरण का अधिकार, शीघ्र विचारण का अधिकार, विधिक सहायता का अधिकार, एकांत कारावास के विरुद्ध अधिकार, पैर में डंडा बेड़ी डालने के विरुद्ध अधिकार, फांसी में विलंब के विरुद्ध अधिकार, अभिरक्षा में हिंसा के विरुद्ध अधिकार, पीने योग्य शुद्ध जल का अधिकार, अच्छी सड़कों का अधिकार, प्रतिष्ठा का अधिकार, एक चिकित्सक द्वारा घायल को चिकित्सकीय सहायता देने का अधिकार और कार्यस्थल पर महिलाओं के लैंगिक उत्पीड़न के विरुद्ध अधिकार। ये सभी दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अनुच्छेद 21 के अंतर्गत इन अधिकारों को भी शामिल माना है। अगला प्रश्न है, निजता के अधिकार को जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्भूत भाग के रूप में संरक्षित किया जाता है। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किससे उपर्युक्त कथन सही और समुचित ढंग से अर्थित होता है, आपको बताना है। तो सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 21 और भाग तीन में गारंटी की गई स्वतंत्रताएं। तो आप जान लीजिए कि अनुच्छेद 21 और भाग तीन में गारंटीकृत स्वतंत्रताओं के अंतर्गत ये सही और सुमेलित ढंग से अर्थित होता है। 24 अगस्त 2017 को सर्वोच्च न्यायालय की नौ सदस्यीय संविधान पीठ ने निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा दिया है और ये कहा कि निजता का अधिकार जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के भाग के रूप में संरक्षित है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार संरक्षित है? तो सही उत्तर है अनुच्छेद 21 के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के किसी व्यक्ति के अधिकार को संरक्षण देता है? तो सही उत्तर अनुच्छेद 21। 27 मार्च 2018 को गैर संगठन गैर सरकारी संगठन शक्ति वाहिनी बनाम भारत संघवाद में उच्चतम न्यायालय ने जीवन साथी चुनने के अधिकार को मूल अधिकार मानते हुए इसे अनुच्छेद 21 में निहित माना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से संविधान के अनुच्छेद 21 के दायरे में नहीं आता है क्या? एक चिकित्सक द्वारा घायल को चिकित्सकीय सहायता, कार्यस्थल पर महिलाओं को लैंगिक उत्पीड़न, पानी की गुणवत्ता को दूषित करना या मृत्युदंड। तो दोस्तों जगमोहन सिंह बनाम स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश के मामले में सर्वोच्च न्यायालय की पाँच सदस्यीय पीठ ने मृत्युदंड को अनुच्छेद 21 का उल्लंघनकारी मानने से इनकार कर दिया था। तो अनुच्छेद 21 के दायरे में मृत्युदंड नहीं आता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? तो ये है व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन का अधिकार। ये बहुत ही महत्वपूर्ण अधिकार है, आप जानते हैं। दोस्तों, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के बाद अनुच्छेद 21 में प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का जो मौलिक अधिकार है, राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में सीमित या समाप्त नहीं किया जा सकता है। यदि राष्ट्रीय आपातकाल युद्ध या बाह्य आक्रमण के आधार पर घोषित हुआ है तो सभी मूल अधिकार स्थगित किए जा सकते हैं, लेकिन अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 20 के को स्थगित नहीं किया जा सकता है। दूसरी ओर यदि सशस्त्र विद्रोह के कारण आपातकाल घोषित हुआ है तो अनुच्छेद 21 और 20 तथा अनुच्छेद 19 का जो है इसमें कुछ अधिकारों का संरक्षण भी है और अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन अनुच्छेद 19 द्वारा दिए गए मूल अधिकारों के निलंबन से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ अन्य मूल अधिकारों के निलंबन अनुच्छेद 20 और 21 द्वारा प्रदत्त अधिकारों को छोड़कर उनसे संबंधित है। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय के, के किस मामले के निर्णय के कारण संविधान के अनुच्छेद 21 के कार्यक्षेत्र का विस्तार कर शिक्षा के अधिकार को उसमें शामिल किया गया है? तो ये है उन्नी कृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश राज्य। दोस्तों, उच्चतम न्यायालय ने वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा के अधिकार के रूप में उन्नी कृष्णन और अन्य बनाम आंध्र प्रदेश राज्य के बाद में ये कहते हुए संगठित किया कि इस देश के नागरिक को शिक्षा का मौलिक अधिकार प्राप्त है। ये अधिकार अनुच्छेद 21 से मिला है। हालांकि यह एक निरपेक्ष अधिकार नहीं है। इसकी विषय वस्तु और मानदंडों को अनुच्छेद 45 और 41 के आलोक में निर्धारित करना पड़ेगा। अगला प्रश्न है, 6 से 14 वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार क्या है? तो उत्तर है, अब ये मूल अधिकार है। दोस्तों, छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा प्राथमिक शिक्षा को मूल अधिकार बना दिया गया है। इसके द्वारा संविधान के भाग तीन में नया अनुच्छेद 21 क जोड़ा गया है और इसके अनुसार राज्य 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा। साथ ही अनुच्छेद 45 के संशोधित निदेशक तत्व के आधार पर राज्य 6 वर्ष की आयु पूर्ण करने तक सभी बच्चों को आरंभिक शिशुत्व देखरेख उपलब्ध कराने का प्रयत्न करेगा। इसी क्रम में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 संसद द्वारा पारित किया गया है, जो संविधान संशोधन के साथ 1 अप्रैल 2010 से प्रभावी हुआ है। तो याद रखिएगा दोस्तों, 1 अप्रैल 2010 से ये अधिकार प्रभावी हुआ। इसके अलावा शिक्षा का अधिकार मानवाधिकार यानी ह्यूमन राइट्स भी है। सूचना का अधिकार भी मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा का भाग है और सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों के अनुसार सूचना का अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक क में उल्लिखित वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में निहित है, हालांकि यह संविधान में उल्लिखित नहीं है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया है? तो उत्तर है 1 अप्रैल 2010 को।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? तो ये है शिक्षा का अधिकार। शिक्षा का अधिकार यूँ तो मानवाधिकार है, लेकिन ये भारतीय संविधान के अंतर्गत ये मौलिक अधिकार भी है। अगला प्रश्न कथन और कारण से सही संबंधित है। कथन है कि राज्य छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। बिल्कुल सही है। कारण है कि एक प्रजातांत्रिक समाज में शिक्षा का अधिकार मानवाधिकार के रूप में विकास के अधिकार की व्याख्या के लिए अपरिहार्य है, तो बिल्कुल सही। कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या करता है। आप जान लीजिए, संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 21 क के अनुसार राज्य 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देगा और शिक्षा का अधिकार एक महत्वपूर्ण मानवाधिकार भी है। एक प्रजातांत्रिक समाज में यह मानवाधिकार के रूप में विकास के अधिकार की व्याख्या के लिए अपरिहार्य है। व्यक्तित्व के विकास के लिए भी शिक्षा अनिवार्य है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन से परिकल्पित हैं? ऑप्शन देखिए, मानव देह का व्यापार और बधुआ मजदूरी का निषेध, अस्पृश्यता का उन्मूलन, अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा और कारखानों और खदानों में बच्चों के नियोजन का निषेध। तो आपसे पूछा गया है शोषण के विरुद्ध अधिकारों में कौन-कौन से शामिल हैं, तो एक और चार, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप जान लीजिए, भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद तेईस और चौबीस के तहत शोषण के विरुद्ध अधिकार का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद तेईस में मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिषेध है और अनुच्छेद चौबीस के तहत कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध किया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकारों से संबंधित है? तो बहुत ही आसान सा और क्लियर प्रश्न है, ये अनुच्छेद चौबीस है और इसमें कहा गया है कि चौदह वर्ष के कम आयु के किसी बालक को किसी कारखाने में या खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा और न ही अन्य संकटमय नियोजन में ही लगाया जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का अनुच्छेद चौबीस जोखिमपूर्ण कार्यों से संबंधित कारखानों में बालकों के नियोजन का निषेध करता है, ऐसा निषेध है तो ये ऐसा निषेध पूर्ण निषेध है। और आप जान लीजिए कि 24 वर्ष से अनुच्छेद 24 के अंतर्गत 14 वर्ष से कम बालकों, 14 वर्ष से कम आयु के बालकों को जो है किसी भी कारखाने या खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध करता है? तो अनुच्छेद 24 है। मूल अधिकारों से संबंधित संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन एक प्रत्यक्ष रूप से बालकों के शोषण से संबद्ध है? तो सही उत्तर अनुच्छेद 24। अगला प्रश्न है, आईसीपीआर के अनुच्छेद द्वारा बाल अधिकार संरक्षित किया गया है किस अनुच्छेद के द्वारा? तो सही उत्तर है अनुच्छेद 24। दोस्तों, international covenant on civil and political rights के अनुच्छेद 24 के द्वारा बाल अधिकार को सुरक्षित रखा गया है। और आप एक चीज़ याद रख लीजिए कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 24 के द्वारा भी बाल अधिकारों का संरक्षण किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्धि के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड और स्व अभिशंसन से संरक्षण प्रदान करता है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये है अनुच्छेद 20। और अनुच्छेद 20 दो के अनुसार किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जा सकता। और 20 तीन के अनुसार किसी अपराध के लिए अभियुक्त किसी व्यक्ति को स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान है? तो उत्तर है अनुच्छेद बीस तीन में। अगला प्रश्न है, किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जा सकता है, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में ये संरक्षण किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है, आपको बताना है। तो सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का अनुच्छेद 20 ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए कौन से अनुच्छेद में जो है अधिकार दिए गए हैं? तो सही उत्तर है अनुच्छेद 22। दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद 22 में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान किया गया है। इस अनुच्छेद के खंड एक के अनुसार किसी व्यक्ति को जो गिरफ्तार किया गया है, ऐसी गिरफ्तारी के कारणों से यथाशीघ्र अवगत कराए बिना अभिरक्षा में निरुद्ध नहीं रखा जाएगा और अपनी रुचि के विधि व्यवसायी से परामर्श करने और प्रतिरक्षा कराने के अधिकार से वंचित नहीं रखा जाएगा। अगला प्रश्न है, आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। अनुच्छेद बाईस एक, स्वयं की पसंद के अधिवक्ता द्वारा प्रतिरक्षा का अधिकार सही है। बाईस चार, निवारक निरोध का उपबंध करने वाले कोई विधि तीन माह से अधिक निरुद्ध नहीं किया जाना प्राधिकृत नहीं करेगी, सही है। अनुच्छेद बाईस दो, संसद विधि द्वारा उन परिस्थितियों का निर्धारण कर सकेगी जिसके अंतर्गत तीन माह से अधिक निरुद्ध किया जा सकेगा, ये सही नहीं है। और बाईस एक, गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को गिरफ्तारी के कारणों से यथासंभव शीघ्रातिशीघ्र बताए बिना अभिरक्षा में नहीं रखा जाएगा, तो ये सही है। सही क्या नहीं है, तो ऑप्शन सी आपका सही नहीं है। और इसमें देखिए दोस्तों, कहा गया है कि बाईस दो कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति को जो गिरफ्तार किया गया है अभिरक्षा में निरुद्ध रखा गया है, गिरफ्तारी के स्थान से मजिस्ट्रेट की न्यायालय तक यात्रा के लिए आवश्यक समय को छोड़कर ऐसी गिरफ्तारी से 24 घंटे की अवधि में निकटतम मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा और ऐसे व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के प्राधिकार के बिना उक्त अवधि से अधिक अवधि के लिए अभिरक्षा में निरुद्ध नहीं रखा जाएगा। और अनुच्छेद बाईस सात में ये प्रावधान है कि संसद विधि द्वारा उन परिस्थितियों का निर्धारण कर सकेगी जिसके अंतर्गत तीन माह से अधिक निरुद्ध किया जा सकेगा। तो अन्य विकल्प सही हैं, ऑप्शन सी आपका सही नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है कितने दिन के लिए? तो सही उत्तर है तीन माह के लिए। दोस्तों, प्रत्यक्ष बंदीकरण निवारक निरोध अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए तीन माह के लिए बंदी बनाया जा सकता है। और अनुच्छेद बाईस चार में कहा गया है कि यदि निरोध तीन माह से अधिक के लिए है तो मामला सलाहकार बोर्ड को निर्दिष्ट किया जाना चाहिए और ऐसे व्यक्ति को निरोध में तभी रखा जा सकेगा जब सलाहकार बोर्ड का ये मत हो कि ऐसे निरोध के लिए पर्याप्त आधार हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाकर रखा जा सकता है कितने समय के लिए? तो अभी अभी आपने पढ़ा है तीन माह के लिए। दोस्तों, भारत में निवारक निरोध के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बगैर न्यायिक सलाहकार बोर्ड के अधिकतम तीन माह तक बंदी बनाकर रखा जा सकता है। अगला प्रश्न है, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि जब एक कैदी पर्याप्त आधार प्रस्तुत करता है तो ऐसे कैदी को पैरोल मना नहीं किया जा सकता क्योंकि वह उसके अधिकार का मामला बन जा सक, बन सकता है, सही नहीं है। कैदी को पैरोल पर छोड़ने के लिए राज्य सरकारों के अपने नियम हैं, तो बिल्कुल सही है। केवल दो ऑप्शन आपका सही है, ऑप्शन बी। पैरोल किसी कैदी को दंडादेश के निलंबन के साथ रिहा करने की प्रणाली है। ये रिहाई सामान्यतः कैदी के व्यवहार के आधार पर निर्धारित अवधि के लिए सशर्त होती है और उसे अधिकारियों के समक्ष आवधिक रूप से रिपोर्ट करना होता है। पैरोल और फरलो की व्यवस्था कारागार प्रणाली को मानवीय बनाने के उद्देश्य से की गई है। अठारह सौ चौरानवे के कारागार अधिनियम के तहत शासित, अ, शासित होते हैं। पैरोल कैदी का अधिकार नहीं होता है, इसे विशेष कारण या परिस्थिति में जैसे परिवार में किसी की मृत्यु या रक्त संबंधी के विवाह पर प्रदान किया जाता है। कैदी द्वारा परेल के लिए पर्याप्त आधार प्रस्तुत करने पर भी सक्षम अधिकारी इसे अस्वीकृत कर सकता है यदि उसकी राय में कैदी को रिहा होना समाज के हित में न हो या कैदी के रिहा होने पर उसके फरार हो जाने की आशंका हो। बहुधा मृत्युदंड प्राप्त कैदी को पैरोल पर नहीं छोड़ा जा सकता है। इसके अतिरिक्त बहुहत्या दोषी या आतंकरोधी और कानूनी गैर कानूनी गतिविधियां निवारक के तहत सजायाफ्ता कैदी को पैरोल के पात्र नहीं होते हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, जो कह रहे हैं कि एक कैदी पर्याप्त आधार प्रस्तुत करता है तो ऐसे कैदी को पैर, पैरोल से मना नहीं किया जा सकता है क्योंकि वो उसके अधिकार का मामला बन जाता है, ये सही नहीं है। अगला प्रश्न है, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के प्रावधान के अंतर्गत क्या शामिल है, आपको बताना है। तो देखिए, धर्म प्रचार करने का अधिकार, सिखों को कृपाण धारण करने और रखने का अधिकार, राज्यों को समाज सुधारक विधि निर्माण का अधिकार और धार्मिक निकायों को लोगों को धर्म परिवर्तन कराने का अधिकार। तो धर्म परिवर्तन का अधिकार शामिल नहीं है, जबकि धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत एक दो तीन सही है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग बन गया है? तो सही उत्तर है अनुच्छेद 25 के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध किससे है? तो किससे है आप जानते हैं, धर्म की स्वतंत्रता से। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे शामिल नहीं करता है? बौद्ध, जैन, पारसी या सिखों को? तो सही उत्तर है पारसियों को। दोस्तों, भारतीय संविधान के 25 दो ख में प्रयुक्त हिंदू शब्द के अंतर्गत बौद्ध, जैन और सिख शामिल हैं, पारसी इसमें शामिल नहीं हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 के अनुसार धर्म स्वातंत्र्य का अधिकार किसके अधीन नहीं है? सार्वजनिक व्यवस्था, स्वास्थ्य, सदाचार और मानववाद। तो सही उत्तर है मानववाद। संविधान के अनुच्छेद 25 एक के अनुसार लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के उपबंधों के अधीन रहते हुए सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता और धर्म के अबाध रूप में मानने, आचरण करने और प्रचार करने का समान अधिकार है। इसमें मानववाद शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, संविधान के अनुच्छेद 26 में धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता पर क्या प्रतिबंध लगाया गया है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? देखिए, लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य। लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य, ये प्रतिबंध लगाए गए हैं धार्मिक कार्यों पर। तो एक, चार और पाँच आपके सही हैं, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। आप जान लीजिए दोस्तों कि जो हमारा लोक व्यवस्था और लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के उपबंधों के अधीन रहते हुए सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता और धर्म को अबाध रूप से मानने की स्वतंत्रता है। अगला प्रश्न है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। अनुच्छेद 23 मानव के दुर्व्यापार और बलाश्रम का प्रतिबंध बिल्कुल सही है। अनुच्छेद 24 कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध सही है। अनुच्छेद 26 धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता, ये भी सही है। और अनुच्छेद 29 शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, तो ये आपका सही नहीं है, क्योंकि अल्पसंख्यकों की शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और प्रसार का अधिकार अनुच्छेद 30 के अंतर्गत प्रावधान किया गया है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। यहाँ पर देखिए, मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिषेध अनुच्छेद 23 सही है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण अनुच्छेद 29, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 और शिक्षा संस्थाओं की स्थापना तथा प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार अनुच्छेद 31, ये आपका सही नहीं है, क्योंकि अल्पसंख्यकों को शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार अनुच्छेद 30 में दिया गया है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, जो कि सही सुमेलित नहीं है।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित और संचालित करने के अधिकार को संरक्षण देता है? तो सही उत्तर है अनुच्छेद 30। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ये व्यवस्था की गई है कि सभी अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि की शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार है? तो ये है आर्टिकल 30 यानी अनुच्छेद 30। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन है का कथन और कारण, इसके आधार पर आपको सही उत्तर का चयन करना है। कथन है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 30 अल्पसंख्यक वर्ग शब्द को परिभाषित नहीं करता है, तो सही है। और संविधान केवल भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक वर्ग को मान्यता प्रदान करता है, सही है। तो दोस्तों ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। संविधान के अनुच्छेद तीस एक में कहा गया है कि धर्म या भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा। अनुच्छेद तीस दो के अनुसार शिक्षा संस्थाओं को सहायता देने में राज्य किसी शिक्षा संस्था के विरुद्ध इस आधार पर विभेद नहीं करेगा कि वह धर्म या भाषा पर आधारित किसी अल्पसंख्यक वर्ग के प्रबंधन में है। और अनुच्छेद 30 में अल्पसंख्यक वर्ग शब्द को परिभाषित नहीं किया गया है और इसमें भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक वर्ग को मान्यता दी गई है। कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान मान्यता देता है किसे? तो भारतीय संविधान दोस्तों धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को मान्यता देता है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो आप जान लीजिए सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है। और संविधान के अनुच्छेद तेरह जो मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के विरुद्ध न्यायालयों को न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति प्रदान करता है, ये शक्ति उच्चतम न्यायालय को अनुच्छेद बत्तीस के तहत और उच्च न्यायालयों को अनुच्छेद 226 के तहत दी गई है। और अपनी इस शक्ति के अधीन उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय विधानमंडलों द्वारा पारित किसी भी अधिनियम को असंवैधानिक घोषित कर सकते हैं। संविधान के भाग तीन में दिए गए किसी भी उपबंध की असंगति में हो उन सभी को वो असंवैधानिक घोषित कर सकते हैं। अगला प्रश्न आसान सा है, मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो न्यायपालिका। तो मौलिक अधिकारों का संरक्षक न्यायपालिका यानी उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों हैं। और अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय और अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में उपचार प्रदान करते हैं।
अगला प्रश्न है, संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो आप जानते हैं सर्वोच्च न्यायालय। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत किसे मूल अधिकारों का संरक्षक समझा जाता है? तो न्यायपालिका को, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक को नागरिकों के मौलिक अधिकारों का संरक्षक या अभिभावक माना जाता है? तो उच्चतम न्यायालय को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? पहला कथन है कि के एम मुंशी संविधान का प्रारूप बनाने वाले समिति के सदस्य थे, सही है। संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान स्वीकार किया गया, सही है। बलवंत राय मेहता समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तावन के द्वारा पंचायती राज की संस्तुति की गई, सही है। और संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक भारत का राष्ट्रपति है, ये आपका सही नहीं है, क्योंकि जुडिशरी या न्यायपालिका दोस्तों जो है मूल अधिकारों का संरक्षक है, तो ऑप्शन डी आपका सही सुमेलित नहीं है या सही कथन नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत प्रवर्तित किए जा सकते हैं? संवैधानिक, मौलिक, सांविधिक, उपरोक्त सभी। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? मौलिक अधिकार। दोस्तों मौलिक अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रवर्तित कराए जा सकते हैं और ये अनुच्छेद मौलिक अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए संवैधानिक उपचारों का प्रावधान करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक अधिकार को doctor B B R Ambedkar द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया है? ऑप्शन देखिए, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, समानता का अधिकार और संवैधानिक उपचार का अधिकार। तो सही उत्तर है संवैधानिक उपचार के अधिकार को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया है। तो इस प्रश्न की व्याख्या देख लेते हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस यानी संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा है। उनका कहना है कि यदि मुझसे पूछा जाए कि संविधान में कौन सा विशेष अनुच्छेद सबसे महत्वपूर्ण है जिसके बिना ये संविधान शून्य हो जाएगा, तो मैं इसके सिवाय किसी दूसरे अनुच्छेद का नाम नहीं लूँगा। ये संविधान की आत्मा है। और एक तथ्य और है कि दोस्तों संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा माना गया है। संविधान का अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार देता है। इसका मूल उद्देश्य मूल अधिकारों के संरक्षण के लिए गारंटी और प्रभावी सुलभ तथा संज्ञेय उपचारों की व्यवस्था करना है। तो दोस्तों देख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऐसे अगर जो पूछा जाएगा संविधान का हृदय और आत्मा क्या है, तो हो जाएगा संविधान की प्रस्तावना। लेकिन बी आर अंबेडकर ने किसे संविधान का आत्मा कहा है, तो संवैधानिक उपचारों के सिद्धांत की। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत भारतीय शासन एवं राजनीति से संबंधित मौलिक अधिकारों का अध्याय। इसमें हमने मौलिक अधिकारों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं।
इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा क्योंकि कई प्रश्न ऐसे हैं जिनके आगामी परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना है, तो इस दृष्टि से ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।